नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi Organic dairy farm में आपका स्वागत है। अगर पशु के आपको ज़्यादा डिसेंट्री हो रहा है, ज़्यादा दस्त हो रहा है, पतला वो हो रहा है या गोबर में मतलब बदबू आ रही है या उसमें कीड़े चल रहे हैं, इसका मतलब पशु पशु को जो है लिभर जो है प्रो, संबंधित प्रोब्लम हो गया है या बीमारी हो गया है। इस बीमारी को आप कैसे मतलब ठीक कर सकते हैं, वो बिना डॉक्टर के घर बैठे इसके बारे में मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। लिभर संबंधित प्रॉब्लम में पशु को इलाज करें। सबसे पहले पशु को जामुन के दो मुट्ठी पत्ता सुबह और शाम सप्ताह में चार दिन तक दें, जिससे कि उससे ठीक हो जाएगा। अगर जो है दस्त कर रहा है, पतला कर रहा है गोबर तो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अगर आपको इससे नहीं ठीक होता है तो पशु को आंवला का एक मुट्ठी पत्ता सप्ताह में दो दिन खिलाएँ। और अगर ज़्यादा लीवर संबंधित प्रॉब्लम है तो सूखा आंवला 100 ग्राम सुबह और 100 ग्राम शाम बारीक पीसकर दाना या किसी भी प्रकार से पशु को लगातार सुबह और शाम सप्ताह में पाँच दिन या चार दिन खिलाएँ। लीवर संबंधित इम्यूनिटी system strong होगा और लीवर मजबूत होगा और आपका लीवर का प्रॉब्लम जो है बिल्कुल ठीक हो जाएगा और आपको किसी भी प्रकार के फिर गाय को परेशानी नहीं आएगा। भविष्य के लिए भी उन, उसका लीवर मजबूत रहेगा। तो दोस्तों, इसके अलावे आप जो हैं जो इलाज कर सकते हैं, एक अंग्रेजी दवाई बहुत ही अच्छी आई है, ब्रोटोन टॉनिक है। ब्रोटोन B R O T O N ब्रोटोन tonic है। पशु को अगर लीवर में infection है infection है तो गोबर में बदबू आता है, गोबर पतला करता है, किसी भी प्रकार की समस्या से या उसमें कीड़ा चल रहा है गोबर में, तो आप ब्रोटोन टॉनिक दे सकते हैं और इन सब समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं या बीमारी से। तो ये तीनों प्रकार के इलाज में से से हो जाएगा। बिल्कुल कैसा भी लीवर संबंधित प्रॉब्लम होगा, गाय बिल्कुल मतलब स्वस्थ हो जाएगी। ब्रोटोन लीवर टॉनिक है, लिक्विड के रूप में मिलता है, virvac कंपनी का है, virvac कंपनी का आता है। ये बड़े पशु को 50 एम एल, छोटे पशु को 20 एम एल देना रहता है। तो दोस्तों, इसके साथ आप अगर कुछ और करना चाहते हैं तो शीशम का पत्ता दो मुट्ठी सुबह शाम खिलाने से लीवर संबंधित रोग ख़त्म हो जाता है और ल्यूकीरिया श्वेत प्रदर रोग भी ठीक हो जाता है। जैसे श्वेत जैसा गायों को कुछ निकलते रहता है, गिरता है, वो भी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो एक कॉम्बिनेशन में सप्ताह में दो दिन शीशम का पत्ता और आंवला दो, जो है दो दिन दीजिए और एक दिन जामुन का पत्ता दीजिए तो बिल्कुल गाय जो है आपका जो है लीवर से संबंधित प्रोब्लम घर पे ही आपका ठीक हो जाएगा। किसी डॉक्टर की या किसी भी जो है कितना भी कहीं भी जा कर के पैसे खर्च करने या डॉक्टर को बुलाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जानकारी दिया हुआ है, आप ज़रूर देखें और लिख सकते हैं उससे और इलाज कर सकते हैं।